हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए common catenary वाला जो चैप्टर है String and Chain, इसके कुछ इंपॉर्टेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन लेके आया हूं, जो बीएससी के साथ साथ पीजीटी, सीएसआईआर नेट, गेट आदि हायर लेवल के कंपटीशन में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। वैसे ये टॉपिक अच्छी तरह से तब समझ में आएंगे MCQ कि इसी टॉपिक के आप मेरे फर्स्ट टू लेक्चर देखें, लेक्चर वन और लेक्चर टू। पूरी प्लेलिस्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कहीं बाहर जाने की जरूरत नहीं है। वैसे आज मैं आपके लिए इन्हें प्रूफ कराने से पहले डायग्राम बताऊंगा कि common catenary कैसी होती है, उसमें क्या-क्या होता है, टेंशन कहाँ होते हैं, सैग कहाँ होता है, स्पान क्या होता है, क्या-क्या रिलेशन है। उसके बाद मैं आपको ये सारे MCQ क्वेश्चन कराऊंगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करना, सब्सक्राइब जरूर करना और अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना। अगर आपने अपने फ्रेंडों को शेयर कर दिया तो समझूंगा आपने मुझे दक्षिणा में कुछ ना कुछ जरूर दिया है, लेकिन वीडियो पसंद आने के बाद, ठीक है। तो चलिए मैं एक छोटा सा डायग्राम बनाता हूं। आइए, इतना बहुत है, बना दिया, मैं समझाऊंगा। मैंने ये कैटेनरी ली ए, सी और बी, ये एक common catenary है या इसे आप रस्सी समझ लें, और दो पॉइंटों पर यहां से और यहां मैंने ये लटका दी है। लटकाने के बाद इसका लोएस्ट पॉइंट सी है और यहां लोएस्ट पॉइंट सी पर रस्सी से बिल्कुल टच करके मैंने एक छोटी सी छड़ भी दीवार में लगा दी। छड़ लगाने के बाद मैंने क्या देखा कि उस रस्सी का कुछ क्षण के लिए कम से कम टेंशन जरूर होगा जो इस पर यहां टच करेगा। उस टेंशन को हम कहते हैं टी नोट। तो वो यहां लिख दिया टी नोट, और इस रस्सी का ये लोएस्ट पॉइंट कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Lowest point. और ये मैंने डी बना दिया। तो सी डी है, इनके जो बीच की दूरी है इसे हम सैग कहते हैं। क्या कहते हैं? सैग। तो मैं यहां लिखे देता हूं, ये सैग है और ये एक्स डिस्टेंस है, इसे हम स्पान बोलते हैं, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस टू एक्स से हम डिनोटेड करते हैं। क्लियर? आइए, जब यहां ये रस्सी है तो इसकी लेंथ एस होगी, एस इधर, तो जो इसकी पूरी लेंथ होती है वास्तव में हम उसे टू एस मानते हैं, फिर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कंपेयर कर लेते हैं। तो लेंथ भी मिल गई, कितनी है? Two S. मान लीजिए लेंथ तो इसकी यहां तक एस है और वेट होगा डब्ल्यू, तो per unit length of chain कैसे निकलेगा? ये एस वेट डब्ल्यू, तो यहां जो होगा इस चेन का वेट एस डब्ल्यू होगा।
आइए, जब चेन आपने यहां लगा दी है तो यहां पर भी टेंशन होगा जिसे हम टी से डिनोटेड करेंगे। जब टेंशन होगा तो यहां एंगल भी बनेगा, तो यहां एंगल साई होगा, एकांतर कोण बराबर होते हैं, इट फॉलो दैट यहां भी टेंशन साई होगा। इसका मतलब इस जगह पर दो फोर्स काम करेंगे। जब टेंशन साई है तो इधर हॉरिजेंटल फोर्स होगा और इधर वर्टिकल, जिसे मैं ऊपर दिखाऊंगा, ठीक है। अगर यहां टी है तो बेस पर आता है टी कॉस साई, क्योंकि यह साई है और परपेंडिकुलर पे हम साइन लेते हैं, तो इधर जो फोर्स होगा वो टी कॉस साई होगा और इधर जो फोर्स होगा वो टी साइन साई होगा। यहां तक क्लियर हो गया। हमने क्या क्या चीज दिखाई, इसका वेट एस डब्ल्यू हो गया, लेंथ टू एस, इसको सेग कहते हैं। अगर मैं यहां से ये डिस्टेंस यहां तक वाई माने लेता हूं, क्या माने लेता हूं, वाई, और सेग मेरे पास है, यहां सी है, तो वाई बराबर सी प्लस सेग। इसका मतलब अगर मुझे सेग निकालना हो तो y माइनस सी हो जाएगा। मैं आपसे पूछ रहा हूं लोएस्ट पॉइंट पर टेंशन क्या होता है? लोएस्ट पॉइंट पर टेंशन टी नॉट बराबर, इसका वेट कितना है रस्सी का, W, और टच कर रही है इस पर, तो स्वाभाविक है W इंटू सी ही होना चाहिए, तो टी नॉट बराबर होता है डब्ल्यू सी। मैंने कह दिया आइदर टेंशन, इसके बाद दूसरा टेंशन बचा, या टर्मिनल टेंशन भी बोलते हैं टी। तो terminal tension T equal to, इसका कैसे निकालेंगे, इस टी पे टेंशन क्या होगा, इसका वेट कितना है W है, और यहां तक हाइट कितनी होती है Y, तो टी बराबर डब्ल्यू वाई। एक एक पॉइंट समझाऊंगा तब आपको MCQ बताऊंगा, आप देखते रहिए। बस अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज अपने फ्रेंडों को शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें और कमेंट जरूर भेजें, ठीक है, कि वीडियो आपको कैसी लगी। अब इसके बाद हम इस पर चलते हैं। ये स्पान होता है, क्या होता है, स्पान, और ये टू एक्स है। अब इसे अगर हम प्रूफ करें तो मैंने प्रूफ किया है स्पान बराबर होता है टू एक्स बराबर two C log sec psi plus tan psi. चलिए ये भी बता दिया सेक, ये ए सी बी जो लेंथ होती है कितनी होती है? Two S. अब यहां मैंने क्या देखा कि इस पर दो फोर्स काम कर रहे हैं, तो इक्वल वेरियम के लिए हम क्या कर सकते हैं, इधर तो एस डब्ल्यू है और इसको ऊपर करने के लिए टेन टी साइन साई, दूसरा इधर हमारा क्या है टी को साई, यहां लिखे देता हूं, यहां शायद दिखाई ना दे रहा हो। फिर देखिए यहां टी साइन साई है, इक्वल वेरियम कंडीशन के लिए यहां एस डब्ल्यू है। अब हॉरिजेंटल फोर्स इधर को टी कोस साई जा रहा है, तो इधर को यहां टी नोट, उसे इक्वल करने के लिए इधर टी कोस साई है तो इधर क्या है टी नोट है। साइन अपॉन कॉस ये कट गए, tan psi equal to S W upon T naught, और टी नोट मैंने लिख दिया है डब्ल्यू सी होता है S W upon W C, W से डब्ल्यू, सी इधर मल्टीप्लाई में हो गया तो एस इक्वल आया सी टेन साई। ये इस common catenary के लिए इंट्रेंसिक इक्वेशन कहलाती है, जो इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऐसे प्रूफ नहीं होती, कुछ दो चार लाइन लिखता, इसीलिए बता रहा हूं कि आप common catenary के सारे लेक्चर देखेंगे तो MCQ आपको अपने आप ही याद हो जाएंगे। तो चलिए हमने ये भी देख लिया। तो इंट्रेंसिक इक्वेशन तो ये होती है, common catenary की कार्टेशियन फॉर्म में इक्वेशन क्या होती है ये भी मैंने प्रूफ कराई, और ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या होती है, y equal c cos hyperbolic x upon c. जब हम इसको प्रूफ करने के लिए चलते हैं तो रास्ते में एक और चीज प्रूफ हो जाती है, s equal c sine hyperbolic x upon c. ये इक्वेशन बनेगी relation between x and s। अब इन दोनों से भी मुझे एक रिलेशन और मिल गया, इसका स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर करें तो मैं कहां लिख सकता हूं, यही लिख देता हूं y square minus s square equal to, इसके स्क्वायर में से इसका माइनस करेंगे तो केवल सी स्क्वायर आएगा, क्योंकि cos hyperbolic square x minus sine hyperbolic square x equal to one होता है। इस s को आप इधर ले जाएंगे तो y square equal to c square plus s square. तो मैंने आज ये इसलिए बताया है कि अभी आप खुद समझ जाएंगे MCQ क्वेश्चन में कौन सा सही है। तो चलिए आप MCQ क्वेश्चन देखते हैं।
Intrinsic equation of the common catenary, अभी मैंने आपको ये प्रूफ करके दिखा दी शॉर्ट रूप में, अब आप खुद ही चेक कर लीजिए कौन सा सही है। S equal C tan psi, B is the right answer. Clear? आइए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। The Cartesian equation of the common catenary, अभी बताया था कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये, मैंने प्रूफ करी है पूरा अच्छी तरीका से और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है पूरी प्लेलिस्ट की, ठीक है। तो y equal c cos hyperbolic x upon c, देखते हैं तो कौन सा सही है, c is the right answer. अब देख लो क्लियर समझ में आ रहे हैं। आइए अब हम थर्ड क्वेश्चन देखते हैं, relation between S and X of the common catenary. S बराबर नहीं होता है, यहाँ y होता है, B is the right answer. S equal C sine hyperbolic x upon C. एक एक पॉइंट समझ में आ रहा होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम अब फोर देखते हैं। For the common catenary relation between y and psi, इसमें मैं बता नहीं पाया, इतना बहुत कुछ होता है। Y equal C sec psi होता है, ये मैंने प्रूफ करके दिखाया है, तभी तो आपसे कह रहा हूं कि आप लेक्चर वन और लेक्चर टू जरूर देखें। तो देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन में y equal C sec psi, B is the right answer. आइए अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन फाइव कह रहा है tension at any point of the catenary, any point, किसी पॉइंट पर, अर्थात इसके लिए तो कह रहा नहीं है और नहीं लोएस्ट लिख देता तो दूसरा टेंशन या तो आइदर कह देते हैं या एट एनी पॉइंट या टर्मिनल। तो यहां t बराबर मैंने बताया था क्या होता है, कहीं लिखा है t इक्वल डब्ल्यू वाई होता है, ये लिख रहा, तो चेक कर लीजिए। फॉर द कॉमन कहाँ है question, tension at any point of the catenary is T equal W Y, इसका मतलब B is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स चेक करते हैं। Tension at lowest point, lowest point पे तो हम निकाल चुके हैं, क्या होता है T naught equal W C, आप खुद ही निशान लगा दीजिए, T naught equal W C, D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिल्कुल दस दस सेकंड में सॉल्व कर रहे हैं आप, ठीक है। आइए question number seven, the value of sag. Sag मैंने ये भी बताया था इसमें कहां होता है और सैग हम कैसे निकालते हैं, तो सैग बराबर होता है y माइनस सी, तो देख लीजिए y माइनस सी, इसका मतलब c is the right answer. चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, the relation between y and s, तो y स्क्वायर इक्वल होता है c square plus s square, और मैंने ये प्रूफ भी कर दिया। इसका मतलब हमारे एट क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अभी हम और बता रहे हैं, डोंट वरी। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question eleven, When a uniform, uniform का मतलब है रस्सी लटकाने के बाद फिर नहीं छेड़ा उसे, बिल्कुल यूनिफॉर्म में है। फ्लेक्सिबल तो आप जानते होंगे, flexible string. Hang freely under gravity, gravity दो पॉइंटों से, ग्रेविटी मींस तो आप जानते होंगे, between two points which are not in the same vertical line. तो उनकी जो वर्टिकल लाइन है, दो पॉइंट जिन पर लटके हुए वो सेम नहीं है, ये जरूरी नहीं कि वो दोनों पॉइंट कैसे हो, सेम हो। The curve in which it hang is, जो कर्व बन रही है वो किसकी बन रही है, कैटेनरी है वो, किसकी है, कैटेनरी की। ये कैटेनरी ही तो बन रही है, इसका मतलब A is the right answer. आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। If T be the tension at any point P of the catenary, T naught that is the lowest point C and W be the weight of the arc CP of the catenary, then इनमें से कौन सा रिलेशन सही है। अब मैं बताऊं आपको, इधर देखिए, T इक्वल मैंने क्या बताया था, कहीं लिखा है, ये रहा, T इक्वल बताया था WY और T not equal क्या है, WC। अभी एक बात और, एस डब्ल्यू क्या है, जो पर यूनिट लेंथ है वो नहीं लिखा, एस डब्ल्यू ये होगा कैपिटल डब्ल्यू, क्योंकि लेंथ एस और ये डब्ल्यू है तो per unit length S W को मैं कैपिटल डब्ल्यू से डिनोटेड कर रहा हूं। इसके स्क्वायर में से इसे माइनस करिए, T square minus T naught का स्क्वायर, यहां डब्ल्यू स्क्वायर वाई स्क्वायर, इसकी value W square C square, इसमें से W square common, Y square minus C square, और Y square minus C square equal to क्या होता है, इधर देखिए Y square minus C square, इधर लें तो एस स्क्वायर, तो मैं यही लिखे दूं, अभी दिखाई दे रहा होगा, ये है गो एस स्क्वायर, यहां से आप बना लीजिए, इसे इधर लाएंगे तो एस स्क्वायर, इसे मैं लिख सकता हूं T square minus T naught का स्क्वायर एस डब्ल्यू का स्क्वायर, और एस डब्ल्यू की जगह पर क्या लिख रहा है, T square minus T naught का square equal to W square. अब आप खुद ही चेक कर लीजिए कौन सा सही है, T square minus T naught का square equal to W square, A is the right answer. आइए क्वेश्चन नंबर 11, स्पान पूछ रहा है, स्पान तो मैंने निकाल दिया, two C log sec psi plus tan psi, आप खुद ही चेक कर लो कौन सा सही है। तो स्पान में भी A is the right answer. अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज सब्सक्राइब और लाइक जरूर करना, ठीक है।